नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, इस समय पूरे देश में एक ही बात चल रही है, मंदिर या मस्जिद। वैसे भी देश में हमेशा सिर्फ दो ही बातें चलती हैं, हिंदू मुस्लिम या फिर मंदिर मस्जिद। किसी को क्या ही फर्क पड़ता है कि देश में महंगाई बढ़ रही है, अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ रहा है या फिर रुपए डॉलर के कंपैरिजन में गिरता जा रहा है। खैर छोड़ो इन सभी बातों को, किसी को क्या ही फर्क पड़ता है। अभी देश में बात चल रही है, लेटेस्ट टॉपिक है gyanvapi masjid का। हिंदू पक्ष अपने दावे पेश कर रही है, मुस्लिम पक्ष अपने। किसी का कहना है कि वजू खाने में मिला structure shivling है, तो कोई कह रहा है कि वो फव्वारा है, शिवलिंग नहीं है। हिंदू पक्ष का कहना है कि नंदी का 400 साल का इंतजार पूरा हो गया, बाबा मिल गए। लेकिन मैं कहूंगा कि आप व्हाट्सएप और 142 नंबर के देश की मीडिया को छोड़कर अपने आप थोड़ा सा रिसर्च कर लें तो काफी कुछ लॉजिकली पता चल जाएगा। और कुछ चीजों के लिए हमें कोर्ट के डिसीजन पर भी डिपेंड होना चाहिए। मैं आपको बोर नहीं करूंगा, सीधे पॉइंट टू पॉइंट एक एक क्लेम को क्लियर करेंगे। लेकिन सबसे पहले समझ लेते हैं कि आखिरकार केस क्या है। मुद्दा यह है कि यूपी के वाराणसी में gyanvapi masjid के अंदर भगवान शिव के 12 ज्योतिर्लिंगों में से एक ज्योतिर्लिंग स्वयंभू ज्योतिर्लिंग के होने की बात की जा रही है और ये पिछले कई सालों से इस चीज को कहा जा रहा है। यही है वो gyanvapi masjid. इससे बिल्कुल सटकर है kashi vishwanath mandir. इस मंदिर का इतिहास बहुत पुराना है और कहा जाता है इस मंदिर का जो मेन गर्भगृह है वो मस्जिद के अंदर है। कोर्ट के इंस्ट्रक्शन पर सर्वे कराने के बाद मस्जिद के वजू खाने में एक structure मिला है जिसे हिंदू पक्ष कह रहे हैं कि यही है वो शिवलिंग और मुस्लिम पक्ष कह रहे हैं कि नहीं, ये शिवलिंग नहीं, ये एकमात्र फव्वारा है, फाउंटेन है। वजू खाना वो स्थान होता है जहां मस्जिद में लोग नमाज पढ़ने से पहले अपना हाथ पैर साफ करते हैं। अब ये structure shivling है या फिर फाउंटेन है, इसको आगे डिस्कस करेंगे, लेकिन पहले इस मस्जिद और मंदिर के इतिहास को समझते हैं। किसी का कहना है कि आज जिस जगह पर मस्जिद है उस जगह पर पहले मंदिर हुआ करता था, जिसे तोड़कर मस्जिद बना दी गई। जबकि कुछ लोगों का कहना है कि नहीं, वहां पर स्टार्टिंग से मस्जिद ही है। वैसे तो kashi vishwanath mandir का इतिहास बहुत पुराना रहा है, उसे कई बार बनाया गया, कई बार वो टूटी, लेकिन ऐसा कहा जाता है कि सबसे पहले इसे महाराजा Vikramaditya ने आज से लगभग 2000 साल पहले बनाया था, जिसे कई बार मुगल एम्पायर्स ने तोड़ा और कई बार दूसरे राजाओं ने सही कराया। लेकिन सन सोलह सौ उनहत्तर में, 1669 में इसे मुगल एम्पायर औरंगजेब ने पूरी तरीके से तोड़वा दिया और वहां पर मस्जिद बना दी, जिसे नाम दिया गया gyanvapi masjid. इवन इस मस्जिद का नाम ज्ञानव्यापी, ज्ञानव्यापी कूप से पड़ा था। पास में ही ज्ञानव्यापी कूप है जो आज kashi vishwanath mandir के परिसर में आता है। कहा जाता है कि ये कूप भगवान शिव ने अपने आप खोदा था लिंग को ठंडा रखने के लिए। यहां पर नोट करने वाली बात है कि जिस मंदिर को औरंगजेब ने तोड़वाया था वो मंदिर आज के मस्जिद के जगह पर पहले से बनी थी। वो मंदिर और आज का जो kashi vishwanath mandir है साइड बाय साइड है। वैसे पहले वाले मंदिर के जगह पर तो आज मस्जिद है, तो मस्जिद और जो आज का kashi vishwanath mandir है वो साइड बाय साइड है। प्रेजेंट में जो kashi vishwanath mandir है उसे swai jai singh २ ने हिंदुओं की धार्मिक भावना को बनाए रखने के लिए उसी जगह पर मस्जिद के पास में ही पहले का जो मंदिर था जिसे तोड़ दिया गया था, उसी के पास में दोबारा मंदिर बनाई जिसे नाम दिया गया kashi vishwanath mandir, जिसे सन 1780 में मालवा की रानी ahilya bai holkar ने दोबारा सही कराया था। अब क्वेश्चन आता है कि ऐसा क्यों कह रहे हैं कि जहां पर पहले मंदिर हुआ करता था उस जगह पर मस्जिद बनी है। उसके पीछे एक रीजन है। मस्जिद का जो मेन structure है, जो मेन डोम है, उसका बैक साइड का जो दीवार है वो हिंदुओं के टेम्पल से मिलता जुलता है, पूरा रिजेंबल खाता है। ऐसा लग रहा है कि मस्जिद का हिस्सा और वो जो पीछे की दीवार है वो अलग-अलग है। शायद मंदिर को पूरी तरीके से तोड़ा नहीं गया, बस उसी जगह पर मस्जिद को बना दिया गया है। हिंदुओं के मंदिरों में जैसे घंटे दिखते हैं, फूलमाला दिखते हैं, अलग-अलग तरीके की चित्रकारियां होती हैं, उस टाइप से पूरा रिजेंबल करता है मस्जिद के बैक साइड का दीवार। और ऐसा भी कहा जा रहा है कि जब मंदिर को पूरी तरीके से नहीं तोड़ा गया तो मंदिर का जो मेन गर्भगृह था जहां पर शिवलिंग थे उसको छुपाने की कोशिश की गई होगी। यहाँ हिंदू पक्ष का यह भी कहना है कि नंदी का 400 साल का इंतजार पूरा हो गया। अब यहाँ पर जो नंदी जी वाली बात है उसके में यह कहा जाता है कि भगवान शिव के मंदिर में नंदी जी हमेशा उनके सामने बैठते हैं और आज जहां पर नंदी जी हैं वो kashi vishwanath mandir के अंदर वाले एरिया में आता है और उन्हीं के ठीक सामने मस्जिद के वजू खाने में शिवलिंग या फिर जो structure है वो पाया गया है। तो लोगों की ये जो भावना है ये और भी ज़्यादा स्ट्रांग हो गई है कि हाँ वो शिवलिंग ही है। लेकिन नंदी जी का जो इतिहास है इसके बारे में किसी को कुछ क्लियर नहीं पता, वो वहां पर पहले से हैं या उनको बाद में बनाया गया। क्योंकि kashi vishwanath mandir अगर बाद में बना है, जो आज का kashi vishwanath mandir है, अगर शायद नंदी भगवान जी को भी बाद में बनाया गया हो वहां पर, और अगर जब पहले का जो Vikramaditya का मंदिर था जिस जगह पर मस्जिद बना दी गई है, अगर उसे तोड़ा गया और कंप्लीट नहीं तोड़ा गया, नंदी जी हो सकता है वहां पर छोड़ दिए गए हों, तो ये सारी चीजें कहीं ना कहीं एक दूसरे से लिंक है। यहां पर जो फव्वारे वाली बात है, जो structure मिला है वजू खाने के अंदर, मुस्लिम पक्ष, पक्ष कह रहा है कि वो फव्वारा है, शिवलिंग नहीं फव्वारा है, जो अब ऑपरेट नहीं है, ऑपरेशनल नहीं है। तो यहां पर एक चीज कुछ क्लियर नहीं होती कि अगर फव्वारा है, ऑपरेशनल नहीं है, लेकिन कई लोग कह रहे हैं कि उस टाइम पर तो ऐसी कोई टेक्नोलॉजी नहीं थी। तो यहां पर मैं ऐड करना चाहता हूं कि पहले के टाइम पे भी फव्वारा होते थे, लेकिन वो मॉडर्न टेक्निक पर काम नहीं करते थे। उस समय पर काफी हाइट से 100-200 फीट से पानी को गिराया जाता था। जब वो जमीन की सतह पर पहुंचता था, हाई प्रेशर की वजह से वो फव्वारे का फॉर्म ले लेता था। लेकिन जहां पर वजू खाना है, अगर वहां पर पहले से फव्वारा था तो इस टाइप का structure भी होना चाहिए कि उसमें पानी गिराया जाए और वो फव्वारे की आकृति ले ले, क्योंकि कोई मॉडर्न टेक्निक पर तो बेस नहीं था, वो उस टाइम पे पहले के टाइम पर बना हुआ था, आज से 400-500 साल पहले की बात है अगर तो वहां पर आसपास पास कोई ऐसा structure नहीं है। तो अब वो फव्वारा है या फिर शिवलिंग ही है, ये एक इन्वेस्टिगेशन का टॉपिक है। ये मैटर अब इतना बड़ा बन चुका है कि supreme court में अब तक इस मैटर पर तीन हियरिंग हो चुकी हैं। फर्स्ट हियरिंग में supreme court ने वाराणसी की जो सिविल कोर्ट ने ऑर्डर दिया था कि मस्जिद के अंदर सिर्फ 20 लोगों को ही नमाज अदा करने की परमिशन है, उसको पहले ही हियरिंग में स्ट्राइक डाउन कर दिया था। सेकंड हियरिंग में कुछ खास बात नहीं हुई, जिसमें हिंदू पक्ष ने कुछ समय और मांगा था। 20 मई को जो थर्ड हियरिंग हुई उसमें supreme court ने इस पूरे मैटर को वाराणसी के डिस्ट्रिक्ट कोर्ट को ट्रांसफर कर दिया। इसके साथ ही अपने फर्स्ट हियरिंग में जहां पर वजू खाना है उस पूरे एरिया को बंद रखने के लिए और जहां पर वो structure मिला है जिसे शिवलिंग होने का दावा करा जा रहा है उसको सील रखने वाले अपने फर्स्ट हियरिंग के डिसीजन को कंटिन्यू रखा है। इस केस में अब एक एक्ट की भी बात की जा रही है जो इस टाइप के केसेस में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, जिसने Ayodhya Ram janam bhoomi वाले केस में भी रोल प्ले किया था। places of worship act 1991। सन 1991 में पीवीआर नरसिम्हा की सरकार ने पार्लियामेंट में ये एक्ट पास किया था। भारत का इतिहास बहुत पुराना रहा है, कई महान राजा, हिंदू राजा यहाँ पर राज किए, कई ऐतिहासिक मंदिरों का इतिहास था यहाँ पर। कई मुगल शासकों ने, कई मुस्लिम राजाओं ने उन मंदिरों को तोड़ा। अब इन सभी चीजों को लेकर लोगों के बीच आपस में लड़ाइयां ना हो, कम्युनल हार्मनी बनी रहे, इसलिए इस एक्ट को बनाया गया था। ईयर 1991 में जब Ayodhya Ram janam bhoomi वाला केस, babri masjid वाला केस एकदम पीक पर था, उस समय इस एक्ट को बनाया गया था ताकि आगे से इस टाइप का कोई भी केस आए तो कम्युनल हार्मनी को इफेक्ट ना पड़े। बेसिकली इस एक्ट में कहा गया था कि 15 अगस्त 1947 वाले दिन जिस भी structure का, जिस भी वर्शिप प्लेस का जो भी कंडीशन था वही रहेगा। मतलब अगर कोई structure उस दिन 15 अगस्त 1947 वाले दिन मंदिर था और उसके बाद कोई क्लेम करे कि नहीं पहले वहां पर मस्जिद हुआ करती थी, तो बात नहीं मानी जाएगी। इसी तरीके से अगर वहां पर कोई गुरुद्वारा है, मस्जिद है या फिर कोई दूसरा वर्शिप प्लेस है जो 15 अगस्त 1947 वाले दिन था और उसके बाद कोई ऐसा क्लेम करता है कि नहीं वहां पर पहले कोई और दूसरा वर्शिप प्लेस था, हम तो उसी को रिस्टोर करना चाहते हैं, तो वो बात नहीं मानी जाएगी। बेसिकली यही था ये। बट इस एक्ट में कुछ एक्सेप्शंस थे। फर्स्ट एक्सेप्शन था कि अगर इस टाइप का कोई भी केस इस एक्ट के बनने से पहले ऑलरेडी फाइल हो चुका है, कोर्ट पहुंच चुका है, तो उस केस पर यह एक्ट लागू नहीं होता है। ऐसा ही कुछ Ayodhya वाले मामले में भी हुआ था, babri masjid वाले मामले में, क्योंकि वो ऑलरेडी इस एक्ट के बनने से पहले कोर्ट में पहुंच चुका था। सेकंड एक्सेप्शन था कि अगर किसी वर्शिप प्लेस की हिस्ट्री 100 ईयर्स से ज्यादा पुरानी है तो उस पर भी ये एक्ट काम नहीं करेगा, वो एंशिएंट मॉन्यूमेंट कहलाएगा, उसे आर्कियोलॉजिकल टीम हैंडल करेगी। तो अब इस पूरे एक्ट को समझने के बाद तो यही लगता है कि 15 अगस्त 1947 वाले दिन ये structure मस्जिद था तो केस क्लियर कट है, कोर्ट इस मामले को बंद कर देगी। लेकिन नहीं, babri masjid वाले केस की तरह ही gyanvapi masjid वाला केस भी उन्नीस से पहले ही कोर्ट में जा चुका है। उन्नीस सौ इक्यानवे से ही इस मामले पर कई बार कोर्ट में हियरिंग हुई, लोअर कोर्ट से अपर कोर्ट और अपर कोर्ट से लोअर कोर्ट में ये केस ट्रांसफर होता रहा है। उन्नीस सौ अंठानवे में 20 साल तक इस मामले पर स्टे लगा दिया गया था और पिछले साल से ही ये केस एक बार फिर से नोटिस में बना हुआ है। अब ये इंपॉर्टेंट होगा कि कोर्ट इस पर क्या डिसीजन देता है, क्या दोबारा इस पर लंबे टाइम तक स्टे लगेगा या फिर कुछ क्लियर कट डिसीजन मिलेगा। क्योंकि जब babri masjid वाले केस में 2019 में क्लियर कट डिसीजन आया था, हिंदू पक्ष में था डिसीजन, तभी से ये एक बात की जा रही है, Ayodhya to jhaki h, kashi-Mathura baki hai, ताजमहल का तेजो महल है और कुतुब मीनार का सूर्य स्तंभ, इस टाइप की चीजें बहुत ज्यादा वायरल हो रही है। तो बेहतर यही होगा कि हम कोर्ट के डिसीजन के आने का वेट करें, आपस में क्लैशेस ना करें। उम्मीद है दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो उसको लाइक करें, वीडियो को शेयर करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं। Thank you.